नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका medicine review and tips YouTube channel पर। आज हम Hhomega Capsule के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Hhomega Capsule का मुख्यतः उपयोग ब्लड सर्कुलेशन और ऑक्सीजन सैचुरेशन में सुधार करने के लिए किया जाता है। आइए इस कैप्सूल के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह कैप्सूल कैसे काम करती है, कहाँ इस्तेमाल होती है, इस कैप्सूल के क्या बेनिफिट्स है, क्या side effects है, इस कैप्सूल से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस video में मिल जाएंगे, तो video को आखिर तक जरूर देखें। Hegde and Hegde pharmaceuticals company की 10 कैप्सूल की यह स्ट्रिप आपको दो सौ दस रुपये में डॉक्टर के पर्चे पर किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगी। बात करते हैं इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट के बारे में। Hhomega Capsule में biotin, copper, selenium, zinc, lutein, omega three fatty acid, vitamin C, vitamin E और ज़ेक्सैंथिन यह कंटेंट समाविष्ट है। यह कैप्सूल ब्लड सर्कुलेशन और ऑक्सीजन सैचुरेशन में सुधार करने में मदद करती है। यह अंगों और ऊतकों को पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्वों की आपूर्ति करने में मदद करती है और साथ ही सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है और इस वजह से यह नींद की समस्याओं को रोकने में मदद करती है और यह अवसाद के जोखिम को भी कम करती है और साथ ही किसी के मूड को भी बढ़ाती है। बात करते हैं इस कैप्सूल के यूजेस की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। यह कैप्सूल ब्लड सर्कुलेशन को सुधार करके शरीर के सभी अंगों तक ऑक्सीजन और आवश्यक पोषक तत्वों को पहुंचाने का काम करती है और साथ ही यह सेंट्रल नर्वस सिस्टम को मजबूत करती है और नींद की समस्याओं को रोकने में मदद करती है और साथ ही अवसाद यानी कि डिप्रेशन के जोखिम को भी कम करती है और मूड को अच्छा रखने में मदद करती है और साथ ही यह कैप्सूल त्वचा के लिए फ़ायदेमंद होती है। यह आपकी त्वचा को मुलायम, नमी से युक्त और झुर्रियों से मुक्त रखती है और साथ ही त्वचा को डिहाइड्रेट होने से बचाती है और इससे त्वचा में ताजगी रहती है और साथ ही यह कैप्सूल मुहासे को आने से रोकती है। इतना ही नहीं, यह सूर्य की रोशनी से त्वचा को होने वाले नुकसान से भी रक्षा करती है और साथ ही इसका उपयोग हृदय संबंधी रोगियों में भी किया जाता है। यह हृदय संबंधी रोगियों में भी बहुत फायदेमंद होती है और साथ ही इसका उपयोग आंखों के लिए भी किया जाता है और साथ ही उच्च रक्तचाप यानी कि हाई ब्लड प्रेशर को मेंटेन रखने के लिए भी डॉक्टर इस कैप्सूल का इस्तेमाल करते हैं। और साथ ही यह कैप्सूल गर्भवती महिलाओं को निरोगी रखने में मदद करती है और साथ ही शिशु का शरीर और मस्तिष्क का सही ढंग से विकास करने में भी मदद करती है। यह कैप्सूल लीवर के फैट को कम करती है और साथ ही कई प्रकार के कैंसर को रोकने में भी मदद करती है और साथ ही इसका इस्तेमाल ऑटो इम्यून रोगों में किया जाता है। यह ऑटो इम्यून रोगों को कम करती है और साथ ही मेटाबॉलिक सिंड्रोम के खतरे को कम करती है और साथ ही इसका इस्तेमाल कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करने के लिए भी किया जाता है। बात करते हैं इस कैप्सूल से होने वाले साइड इफेक्ट की। यदि आपको इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि बताए गए साइड इफेक्ट्स महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इस कैप्सूल से आपको खुजली हो सकती है और साथ ही शरीर में रैशेस आ सकते हैं और साथ ही पेट में परेशानी हो सकती है और पिंपल्स भी आ सकते हैं। बात करते हैं यह कैप्सूल लेने से पहले हमें क्या क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपको इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट्स महसूस होते हैं तो इस कैप्सूल का इस्तेमाल ना करें। यदि आप कोई और मेडिसिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को जरूर इन्फॉर्म करें ताकि आपको ओवरडोज या फिर ड्रग इंटरेक्शन ना हो। यदि इस कैप्सूल का इस्तेमाल गर्भवती महिला या फिर स्तनपान करने वाली महिला को करना हो तो गायनाकोलॉजिस्ट की सलाह जरूर ले, उसके बाद ही इस कैप्सूल का इस्तेमाल करें। यदि आपको लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई भी समस्या हो तो इस कैप्सूल का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें और साथ ही यह कैप्सूल छोटे बच्चे में इस्तेमाल ना करें। बात करते हैं इस कैप्सूल के डोज के बारे में। आप अपनी समस्या और एज बताकर इस कैप्सूल का डोज आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से पूछ लें। याद रखें दोस्तों, हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोगी की स्थिति, रोगी की आयु और अन्य कारणों के आधार पर इस कैप्सूल का डोज अलग हो सकता है, इसलिए इस कैप्सूल का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। अडल्ट व्यक्ति दिन में एक कैप्सूल निश्चित समय पे खाना खाने के बाद ले सकते हैं या फिर अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको इस video से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो video को लाइक करें और medicine review and tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि आपको आगे आने वाले video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह video देखने के लिए धन्यवाद।